दोस्तों, हर शनिवार को शनिदेव के साथ हनुमान जी की भी विशेष पूजा होती है। इस संबंध में मान्यता है कि हनुमान जी की पूजा से शनिदेव के दोष दूर होते हैं। शनि की कुदृष्टि का असर ऐसे लोगों पर नहीं होता है जो हनुमान जी की पूजा करते हैं। हनुमान जी की पूजा से शनि क्यों प्रसन्न होते हैं, इस संबंध में कई कथाएं प्रचलित है। गुजरात में भावनगर के पास सारंगपुर में कष्टभंजन हनुमान मंदिर स्थित है। ये एक प्राचीन हनुमान मंदिर है। यहाँ हनुमान जी के चरणों में शनिदेव स्त्री रूप में विराजित है। दोस्तों, आपको बताते हैं हनुमान जी के पैर के नीचे शनिदेव क्यों विराजित है। दोस्तों, पौराणिक कथा के अनुसार किंवदंती है कि एक समय शनिदेव का प्रकोप काफी बढ़ गया था। शनिदेव के प्रकोप से सभी लोगों को कई दुखों और परेशानियों का सामना करना पड़ रहा था। शनिदेव के प्रकोप से बचने के लिए भक्तों ने हनुमान जी की प्रार्थना की। भक्तों की प्रार्थना सुनकर हनुमान जी शनिदेव पर क्रोधित हो गए और उन्हें दंड देने का निश्चय किया। जब शनिदेव को ये बात पता चली तो वह डर गए। हनुमान जी के क्रोध से बचने के लिए उपाय सोचने लगे। किंवदंती के अनुसार शनिदेव ये जानते थे कि हनुमान जी बाल ब्रह्मचारी है और वह स्त्रियां पर हाथ नहीं उठाते हैं, इसलिए हनुमान जी के क्रोध से बचने के लिए शनिदेव ने स्त्री का रूप धारण कर लिया और हनुमान जी के चरणों में गिरकर क्षमा मांगने लगे और भक्तों पर से इन्होंने अपना प्रकोप भी हटा लिया। तब से शनिदेव को हनुमान जी के पैर में स्त्री रूप में पूजा जाने लगा। दोस्तों, हनुमान जी के इस रूप में पूजा अर्चना करने से सारे दोष दुख दूर हो जाते हैं। यदि किसी की कुंडली में शनि दोष हो तो हनुमान जी के इस रूप के दर्शन पूजन करने का विधान बताया गया है। इस मंदिर में भक्तों का तांता लगा रहता है। आइए दोस्तों, बताते हैं आपको इस मंदिर में आप कैसे पहुंच सकते हैं। कष्टभंजन हनुमान मंदिर तक पहुंचने के लिए भावनगर पहुंचना होता है। भावनगर से सारंगपुर के मंदिर तक आसानी से पहुंचा जा सकता है। भावनगर के लिए सभी बड़े शहरों से फ्लाइट मिल सकती है। भारत के सभी बड़े शहरों से भावनगर के लिए रेलगाड़ियां भी आसानी से मिल जाती है। भावनगर सभी प्रमुख शहरों सड़क मार्ग से भी जुड़ा हुआ है। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको हमारी जानकारी? दोस्तों, हमारा चैनल अभी नया है, कृपया इसे सपोर्ट कीजिए। दोस्तों, अगर आप भी हनुमान जी के भक्त हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें और कमेंट बॉक्स में लिखें जय बजरंगबली। दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।